जब हम बात करते हैं पैसा कमाने की तो दो ऑप्शंस हमको क्लियर कट समझ आते हैं, एक है जॉब, एक है business. हम इसकी बात नहीं करेंगे। तीसरा ऑप्शन एक और है जो यूट्यूब पर भरा पड़ा है कि ये कर लो, ये करने से इतना पैसा कमा लोगे, उसको भी हटा देते हैं। मतलब इस सेशन का टॉपिक कर देते हैं how to make money without doing anything. कैसा लग रहा है? कितनों को लग रहा है कि मैं ऐसी हवा में बात कर रहा हूं? कितनों को लग रहा है कि मैं अगर कुछ बोल रहा हूं तो वो बात लॉजिकल होगी और मैं जो बोल रहा हूं अपने एक्सपीरियंस के बेस पे बोल रहा हूं? मतलब इतना विश्वास है आप लोगों को मेरे ऊपर कि यहां पर मैं किसी नए स्कैम को शुरू नहीं कर रहा हूं। मतलब ये नहीं है इस सेशन के एंड में मैं आपको कहूंगा कि निकालो हजार रुपए, हजार रुपए, हजार रुपए, हजार रुपए, हजार रुपए, और मैं आपको कहूंगा यहां पे पैसा लगा दो, मुझे दे दो और वो पैसा इतना हो जाएगा। ऐसा कुछ तो आपको नहीं लग रहा ना कि यहां पर होने वाला है?
सर, पूरा ट्रस्ट है आप पे।
पूरा ट्रस्ट है? कितनों को पूरा ट्रस्ट है मेरे ऊपर? बढ़िया। टॉपिक ये है कि how to make money, and when I am talking about money, I am not talking about little money, I am talking about a lot of money without doing anything. इसमें आगे बढ़ने से पहले पहले आपको समझना होगा the concept of compound interest. कितने लोगों को समझ आता है, कितने लोगों को समझ नहीं आता है? ठीक है, तो यहीं से शुरू करते हैं। एल्बर्ट आइंस्टाइन का नाम कितनों ने सुना है आप में से? सबने सुना है। एल्बर्ट आइंस्टाइन ने कहा है कि compound interest is the eighth wonder of the world. Seven wonders हमको पता है, तो आठवां जो अजूबा है वो है कंपाउंड इंटरेस्ट। जिसको इसकी नॉलेज है वो इतना अमीर हो सकता है जिसकी कोई हद नहीं है, और जिसको इसकी नॉलेज नहीं है वो इतना गरीब हो सकता है उसकी भी कोई हद नहीं है। और 99% लोगों को अगर इसकी नॉलेज है भी तो ऊपर ऊपर लेवल पर है। जिन्होंने हाथ अभी ऊपर भी किया था ना, उनको भी बहुत बेसिक सी नॉलेज है, डीपली नहीं समझते हैं। एक क्वेश्चन पूछता हूं आप लोगों से, चेस में 64 स्क्वायर्स होते हैं, तो मान लो अगर हम पहले स्क्वायर के ऊपर एक चावल का दाना रखें, अगले स्क्वायर के ऊपर दो चावल के दाने रखें, तीसरे पे चार दाने रखें, चौथे पे आठ दाने रखें, अगर इस तरीके से हम करते जाएं तो एंड तक पहुंचते पहुंचते, यानी जब हम लास्ट स्क्वायर पे पहुंचेंगे तो कितने चावल के दाने होंगे? Near about
Approx one lakh sir.
एक लाख के आसपास।
Yes sir.
Anybody else?
Sir, I think more than uh, 10 lakh.
दस लाख से ऊपर हो जाएंगे।
Yes, sir.
तो मतलब आपका जो दिमाग चल रहा है वो चल रहा है मैक्सिमम लाखों तक, और अगर किसी का दिमाग चलेगा तो वो चल जाएगा करोड़ों तक। क्या हो अगर मैं कहूं कि जब तक आप आखिरी उस पर पहुंचोगे जो आखिरी बॉक्स है, तो वहां पर आपको चाहिएंगे अठारह जीरो। कितने करोड़ होते हैं ये?
बोल तक नहीं पा रहे हो, इतने चावल के दाने हो जाएँगे वहाँ पर। इससे क्या समझ आ रहा है कि compounding is actually the eighth wonder of the world. जिसको इसके बारे में नहीं पता था या जिसको पता भी था, उसने भी इमेजिन नहीं किया होगा कि इतना बढ़ जाएगा। उसने सोचा होगा मैक्सिमम कुछ करोड़ हो जाएँगे, पचास करोड़ हो जाएँगे, सौ करोड़ हो जाएँगे, हजार करोड़ हो जाएँगे। ये तो उससे भी बहुत ज्यादा है। ये है पावर ऑफ कंपाउंडिंग। इसका एक और एग्जांपल देता हूं आपको, बहुत simple, day to day life से कनेक्टेड। आप में से कितनों के पास में क्रेडिट कार्ड है? तो क्रेडिट कार्ड पे आपको पता है कितना इंटरेस्ट लगता है एक साल का या एक महीने का?
Sir around thirty six percent.
36% पर एनम, यानी अराउंड तीन परसेंट महीने का।
जी सर।
यानी कि दस हजार रुपए आपने क्रेडिट कार्ड कंपनी को टाइम से नहीं दिया तो उस पर कितना रुपए लगेगा?
दस हज़ार तीन सौ।
तीन सौ रुपए सुनने में बड़ा लगता है तो बहुत छोटा लगता है। अरे तीन सौ रुपए से क्या फर्क पड़ता है? क्रेडिट कार्ड कंपनी बोलती नहीं है कि इसको ईएमआई में ब्रेक कर दो, बट उसमें कितना एक्स्ट्रा लगेगा? सिर्फ तीन सौ रुपए। तो आप कहोगे अच्छा तीन सौ रुपए तो है। इसका मतलब क्या है? आप कंपाउंडिंग को नहीं समझते हो। और नहीं समझते हो तो अभी मैंने क्या कहा था थोड़ी देर पहले कि जो कंपाउंडिंग को नहीं समझता है वो इतना गरीब हो सकता है जिसकी कोई हद नहीं है, और जो समझता है वो इतना अमीर हो सकता है जिसकी कोई हद नहीं है। तो आप अमीर होना तो चाहते हो, लेकिन क्योंकि आप इसको नहीं समझते हो तो आपके जो सारे एक्शंस हैं वो आपको गरीबी की तरफ ले जाएँगे। आप कहोगे तीन परसेंट ही तो है, क्या फर्क पड़ता है? तो महीने का तीन परसेंट मतलब साल का कितना हो गया? छत्तीस परसेंट। ऐसा आपको लग रहा है क्योंकि आप कंपाउंडिंग को नहीं समझते हो, क्योंकि जो तीन परसेंट आप नहीं भरोगे इस महीने, उसके अगले महीने उस तीन परसेंट पे भी तीन परसेंट लगेगा। तो साल के एंड में अगर आप कैलकुलेट करोगे तो वो छत्तीस परसेंट नहीं है, वो पचास परसेंट से भी ऊपर है। Do you know what that means? Bank में अगर आप अपना पैसा रखते हो तो कितना इंटरेस्ट मिलता है? छह सात परसेंट। यहां कितना दे रहे हो? पचास परसेंट। तो अमीर कैसे हो गए अंकल आंटी? बहुत सारे लोगों के पास में जिनके पास में क्रेडिट कार्ड होता है, मैंने देखा है वो क्या करते हैं, वो ये नहीं देखते कि अमाउंट कितना ड्यू है, वो देखते हैं मिनिमम अमाउंट ड्यू कितना है। अच्छा मिनिमम इतना है, चलो ये पे कर देता हूं, बाकी का क्या हुआ, उस पर इंटरेस्ट लगेगा। इसमें क्रेडिट कार्ड कंपनी का तो बहुत बड़ा फायदा है और आपका बहुत बड़ा नुकसान है। तो इस सेशन से पहली चीज जो आपको सीखनी है, जो मैं बोल तो रहा हूं लेकिन मुझे पता है कि आप नहीं सीखोगे, वो ये है कि कभी भी जो आपको ईएमआई पे करनी है उसको डिले मत करो। क्योंकि अभी अगर आपने ये सोचा कि दस हजार के ऊपर तीन सौ रुपए है, तो कल आप ऐसे ही सोचोगे कि एक लाख के ऊपर तीन हजार रुपए तो है। तो अगर आपको मेरी ये बात समझ आ गई है तो ये आपको बचाएगा गरीब होने से। अब दूसरे एस्पेक्ट पे आते हैं कि अमीर कैसे होते हैं इस फंडे को यूज करके।
सबसे पहला स्टेप है, अगर आज आपकी एज है 20-22 साल, तो आपको क्या करना है, जो कर रहे हो वही करो, उसको अच्छे से करो, यानी कि पढ़ाई लिखाई। मान करके चलते हैं 25 साल की एज तक आते आते आपकी कहीं पर अच्छी जगह पर जॉब लग जाती है, क्योंकि आपने अच्छे से तैयारी करी है उस जॉब के लिए। ये हो गया जॉब सेगमेंट। दूसरा हो गया कि आपने 20 साल की एज से अपना कुछ करने की कोशिश करी, यानी कि business, उसमें से 10 में से 9 फेल हो गए, लेकिन 25 साल की एज तक पहुंचते पहुंचते एक business एक स्टेबल पोजीशन में आ गया है, जहां से आपको महीने का लाख रुपए आ रहा है। तो चाहे जॉब के रास्ते से चाहे business के रास्ते से, मैं मान करके चलता हूं कि 25 साल की एज तक आपको महीने का लाख रुपए आ रहा है। बट क्या लाख रुपए महीना आपको बहुत अमीर बना देगा? क्या इस सच को देख पा रहे हो? I am not sure कितने लोग देख पा रहे हैं, क्योंकि इन्फ्लेशन बहुत तेजी से बढ़ रहा है। 5 साल बाद जो आप लाख रुपए महीने का कमाओगे, उस टाइम उसकी वैल्यू आज के हिसाब से अंदाजा पचास साठ हजार रुपए होगी। तो बहुत ज्यादा नहीं है। अभी सुनने में आपको लग रहा होगा लाख रुपए महीना, बट बहुत बड़ा नहीं है। तो अगर आप इसको अचीव कर लेते हो तब हम नेक्स्ट स्टेप पे जा सकते हैं। यानी क्या, 25 साल की एज में आपने लाख रुपए महीना कमाना शुरू किया, यानी साल का कितना कमाया, 12 लाख रुपए। 5 साल में कितना कमाया, 60 लाख। 40 लाख आपका खर्चा हो गया, 20 लाख आपने बचाया, वो भी अगर बहुत सेंसिबली आपने अपने खर्चों को कंट्रोल किया तब, अगर बेवकूफों की तरह किया तो कुछ नहीं बचने वाला, उल्टा उस वक्त आप कर्जे में हो गए। लेकिन अगर तरीके से जिया, सेंसिबली जिया, बिना अपने आसपास में लोगों को देखे कि वो क्या कर रहे हैं, बल्कि इस गोल के साथ में कि मेरे पास में 30 साल की एज में 20 लाख की सेविंग होनी चाहिए, क्या ये रियलिस्टिक है या आप कहते हो नहीं इतना भी नहीं हो सकता है? अगर इतना भी नहीं हो सकता है तो पहले इसको पॉसिबल करो, फिर बारी आएगी कि how to make money without doing anything. अगर कोई आपको आकर के ये बोल रहा है कि आपके बैंक अकाउंट में कोई पैसा नहीं है, आपके बैंक अकाउंट में दस हजार रुपए है और हम आपको करोड़पति बना देंगे, तो वो दस हजार रुपए आपके अकाउंट से निकलेगा, उस आदमी के अकाउंट में जाएगा और आपके जैसे और बहुत सारे बेवकूफ मिलेंगे जिनके सबके पैसे उसके पास में जाएंगे, तो आप बनो ना बनो वो पक्का बनेगा करोड़पति। तो ये मैंने आपको इसकी एलिजिबिलिटी बता दी। 5 साल में कितना कमाया, 60 लाख, 20 लाख आपने बचाया, तो उस 20 लाख का आप क्या करने वाले हो 30 साल की एज में? बहुत सारे लोग तो बहुत ही बड़ी बेवकूफी करते हैं, यानी क्या, ये पैसा उनके बैंक अकाउंट में पड़ा होता है, इसका मतलब उनको कंपाउंड इंटरेस्ट के बारे में कुछ भी नहीं पता है। तो अगर आप ये बेवकूफी करने वाले हो या अभी कर रहे हो, तो सबसे पहले उस पैसे की एफडी करा लो, क्योंकि सेविंग में इंटरेस्ट है 3-4%, एफडी में है 7%। और आजकल तो बहुत सारे बैंक्स ऐसे हैं जहां पर ऑटोमेटिकली ये काम हो जाता है। अब जो न्यू एज बैंक्स हैं वहां पे ये काम ऑटोमेटिकली हो जाता है, यानी आपको मैनुअली नहीं करना पड़ता कि जैसे ही आपका बैलेंस एक पर्टिकुलर अमाउंट के ऊपर जाता है तो ऑटोमेटिकली एफडी बन जाती है, ऑटोमेटिकली टूट जाती है, उस पर पेनल्टी भी नहीं लगती है।
ऐसे भी बैंक्स हैं, तो रिसर्च करो ऐसे कौन से बैंक्स हैं। इसका कितना बड़ा बेनिफिट होगा आपको अभी आप कैलकुलेट नहीं कर सकते, जैसे वो चेस में आप कैलकुलेट नहीं कर पाए थे। दस बीस साल में अमाउंट कितना बड़ा हो जाएगा आप सोच भी नहीं सकते, अगर सिर्फ यही करते हो जितना मैंने कहा है तो। तो क्या जो मैंने कहा था वो एक लेवल पे सच नहीं हो गया है? How to make money without doing anything. अभी देखना एक एक स्टेप हम और आगे बढ़ते रहेंगे। मतलब आपने क्या किया, दो काम करे अभी तक। एक, कोई भी ऐसा लोन नहीं लिया जिसका इंटरेस्ट बहुत हाई हो, एक आपने ये किया। दूसरा, पैसे को आइडल नहीं छोड़ा, अपने सेविंग्स अकाउंट में या करंट अकाउंट में उसकी एफडी करा ली। अगर सिर्फ ये दो काम करे तो you are already making a lot of money without doing anything. लेकिन अब आप कहते हो कि नहीं सर, ये जो तरीका आपने बताया इसमें मैं समझ रहा हूं कि मैं पैसा कमाऊंगा, लेकिन मैं और कमाना चाहता हूं, तो उसका क्या तरीका है? तो अब ध्यान से समझना कि पैसा कमाते कैसे हैं, यानी wealth कैसे क्रिएट होती है। अपना एग्जाम्पल दूं, उससे आई थिंक आप ज़्यादा अच्छे से रिलेट कर पाओगे। हमारा जो business है वो है स्टॉक फोटोग्राफी का। आप में से कुछ लोगों को पता होगा, कुछ को नहीं पता होगा, क्योंकि उसके बारे में मैं बात नहीं करता हूं अपने सेशंस में, बट शॉर्ट में बता देता हूं वहां पे हम क्या करते हैं। हम कुछ इमेजेस प्रोड्यूस करते हैं या फोटोग्राफर्स से लेते हैं, फिर उसको आगे उसका लाइसेंस देते हैं बड़े-बड़े ब्रांड्स को। तो जितनी भी आप एड्स देखते हो न्यूज़पेपर्स में, मैगजीन्स में, ऑनलाइन, ऑफलाइन, उसमें जो बड़े-बड़े ब्रांड्स की जो एड्स होती हैं, जहां पर कुछ मॉडल्स होते हैं, मान लो कुछ फैमिलीज हैं, कपल्स हैं, वो जो फोटोग्राफ्स हैं, वो there is a strong possibility वो हमसे लेते हैं अगर वहां पर कोई इंडियन फेस है तो, क्योंकि इंडियन फेसेस की हमारी पूरे वर्ल्ड की सबसे बड़ी कलेक्शन है। लेकिन आने वाले टाइम में इस business के ऊपर एक बहुत बड़ा थ्रेट है because of AI, artificial intelligence. क्योंकि अब क्या हो रहा है, बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर आ गए हैं, बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स आ गए हैं, जैसे मिड जर्नी है, जहां पर कि आप जाओ और कुछ प्रॉम्प्ट दो और वो आपको बिल्कुल रियलिस्टिक इमेजेस बना करके दे देगा। तो अगर वो इमेजेस वहां से आपको फ्री में मिल जाएगी, ऑलमोस्ट फ्री में मिल जाएगी, तो कोई हमसे इमेजेस क्यों खरीदेगा? देखो तीनों सिनारियोस पकड़ लेते हैं कि मेरे अपने business में कितने रिटर्न आने वाली है गोइंग फॉरवर्ड अगले पांच दस साल में, या तो जीरो परसेंट, या अगर कुछ बहुत कमाल का हमने कर दिया जो हम कर रहे हैं तो दस परसेंट, और अगर हम इस थ्रेट को ढंग से मैनेज नहीं कर पाए, यानी जो एआई की वजह से हमारे business पे थ्रेट है उसको हम ढंग से मैनेज नहीं कर पाए, तो business हो सकता है दस परसेंट से गिरने लग जाए हर साल का। तो मैंने कैलकुलेशंस करी कि अगर मेरे पास में इतना अमाउंट है, अगर उसको मैं अपने business में लगाता हूं तो वहां पे in the best case scenario return आएगी दस परसेंट। तो क्या कहीं कोई और business है जहां पर मैं पैसा लगाता हूं तो रिटर्न आएगी पच्चीस से तीस परसेंट?
तो उस business में पैसा लगाना बेटर है या अपने business में पैसा लगाना बेटर है? Does it making some sense to you guys? अब मैं कुछ ऐसा बोलने वाला हूं जो हो सकता है आप लोगों की जो सोच है उससे बहुत अलग है, लेकिन अगर समझोगे डीपली मेरी बात को तो समझ पाओगे मैं किस एंगल से क्या बोल रहा हूं। हम जब भी स्टॉक मार्केट का नाम सुनते हैं तो हम सबके माइंड में क्या थॉट्स आते हैं? जुआ है, सट्टा बाजार है, रिस्की है, जो पूरी तरह से झूठ नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग इसको इसी तरीके से देखते हैं। किसी ने कहा ये शेयर ऊपर जाने वाला है, खरीद लिया, अरे ये तो नीचे चला गया, अब क्या करें? नहीं, अब जब वापस से उस भाव पे आएगा तब बेचेंगे। अब वो आधा रह गया, अब क्या करें? नहीं, अभी भी उसको तभी बेचेंगे जब वो वहां पे आएगा। अब वो दस गुना कम हो गया, अब क्या करें? बैठे हैं और रो रहे हैं और अपने आसपास में लोगों को कह रहे हैं बिल्कुल बेकार है, और अपने बच्चों को भी ये कह रहे हैं बिल्कुल दूर रहना इससे, कुछ नहीं पड़ा इस सब में। ऐसा ही है, जबकि स्टॉक मार्केट ये नहीं है। यानी कि शॉर्ट टर्म में दुनिया की कोई ताकत प्रेडिक्ट नहीं कर सकती है कि जो स्टॉक मार्केट है वो ऊपर जाने वाला है या नीचे जाने वाला है, या कोई पर्टिकुलर स्टॉक ऊपर जाने वाला है या नीचे जाने वाला है। लेकिन लॉन्ग टर्म में उसको प्रेडिक्ट करना बहुत आसान है अगर आप business को समझते हो तो। तो मैंने क्या किया, जब मुझे क्लियरली नजर आ गया कि मेरे business का एक सैचुरेशन पॉइंट आ रहा है, तो मैंने डाइवर्सिफाई किया। अब अगर आपकी लैंग्वेज में बात करी जाए तो मैंने एक स्टॉक परचेज किया, बट अगर मेरे पर्सपेक्टिव से बात करी जाए तो मैंने एक business को परचेज कर लिया। दोनों में फर्क देख पा रहे हो? कितने देख पा रहे हैं मैंने क्या बोल दिया है? बाकियों को नहीं समझ आ रहा, मैं समझाता हूं। आप स्टॉक मार्केट को कैसे देखते हो? मैंने शेयर खरीद लिया, शेयर बेच दिया, शेयर का भाव ऊपर चला गया, शेयर का भाव नीचे चला गया। मैं ऐसे नहीं देखता। जो भी लोग एक्चुअल में समझते हैं स्टॉक मार्केट को, वो ऐसे नहीं देखते। बल्कि स्टॉक मार्केट भी गलत वर्ड है, business को जो समझते हैं वो ऐसे नहीं देखते। वो कैसे देखते हैं कि स्टॉक का जो प्राइस है वो डिसाइड होता है based upon sentiments in the short term, कि मार्केट के सेंटिमेंट्स कैसे हैं, मार्केट में ग्रीड है या फियर है, जिसको बोलते हैं बुल रन है या बियर मार्केट है, उसके बेस पे स्टॉक के प्राइसेस डिसाइड होते हैं। एक business की वैल्यू होती है सौ रुपए, उसका प्राइस होता है बीस रुपए, और एक business की वैल्यू होती है सौ रुपए, उसका प्राइस होता है हजार रुपए। मार्केट में ऐसा सब कुछ देखने को मिलता है। तो अगर ये बात आपको समझ आ रही है तो प्राइस को देखोगे सिर्फ इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि जो उस business की एक्चुअल में वैल्यू है उससे मुझे सस्ता मिल रहा है या उससे महंगा मिल रहा है। बट रोज बैठ करके ये नहीं देखोगे आज ऊपर चला गया तो मैं खुश हो रहा हूं, नीचे चला गया तो दुखी हो रहा हूं। जैसे अगर आप अपना कोई business भी करते हो तो उसको क्या सोच करके करते हो कि आज मैंने business शुरू किया, अरे ये business तो बढ़िया है, अरे ये business तो बुरा है, ऐसे करते हो?
या business में एक विजन होती है कि एक साल बाद क्या होने वाला है, दो साल बाद क्या होने वाला है, पांच साल बाद क्या होने वाला है, दस साल बाद क्या होने वाला है। तो ये देखना आपको आना चाहिए। अब ये कैसे आएगा? एक बुक है बेंजामिन ग्राहम की, which is the intelligent investor, उसको पढ़ो। उससे क्या होगा, आपको बेसिक्स समझ आएंगे स्टॉक मार्केट होता क्या है। उसके अलावा entrepreneurship के ऊपर बहुत सारी बुक्स है, वो पढ़ो। अगर आप जॉब कर रहे हो तब भी, क्योंकि आपको business समझ आना चाहिए। अगर आपको समझ आ रहा है कि business क्या है और स्टॉक मार्केट क्या है और लॉन्ग टर्म investing क्या होती है, कंपाउंडिंग क्या होती है, तो स्टॉक मार्केट आपके लिए एक जरिया है या तो एक नया business करने का, या जो अपना business कर रहे हो उसके अलावा एक और business में डाइवर्सिफाई करने का, जो मैंने किया। यानी आज से छह महीने पहले मैंने क्या किया, पूरे स्टॉक मार्केट को देखा, यानी इंडियन स्टॉक मार्केट, फिर उसमें से फाइनली ढूंढ करके मेरे सौ पैरामीटर्स हैं, उसमें मैंने देखा कितनों पे टिक हो रहा है। किसी business में पचास पे टिक हो रहा है, पचास पे नहीं हो रहा है, किसी में सिर्फ दस पे टिक हो रहा है। फाइनली एक ऐसा business मिला जिसमें सौ में से नाइंटी नाइन पे टिक हो गया है। इससे बेटर अभी तक मुझे और कुछ नहीं मिला है। तो उस business में मैंने एक काफी अच्छा स्टेक ले लिया आज से छह महीने पहले। आज की डेट में मेरे दो business हैं, एक मैं मालिक हूं इमेजेस बाजार का और एक मैं मालिक हूं एक बैंक का। अब जब मैंने ये बोला, आपने तालियां बजाई, इसका मतलब क्या है? आपको ये लग रहा है कि मैंने पूरा का पूरा बैंक खरीद लिया। अरे नहीं भैया, I am one of the owners of that bank. Owner कौन होता है और एम्प्लॉय कौन होता है? जो उस बैंक का मैनेजमेंट है वो एम्प्लॉइज हैं, जो उस बैंक का सीईओ है वो एम्प्लॉय है उस बैंक का, उसको सैलरी मिलती है। बट मालिक कौन है? Share holder is the owner. तो I am the share holder of that particular bank. अब वो बैंक, मेरी कैलकुलेशन कहती है, on the most conservative side it will give me a return of around thirty percent CAGR in the next ten years. क्यों? क्योंकि मुझे उस बैंक के business मॉडल के बारे में पता है, उसकी सारी एनुअल रिपोर्ट्स होती है वो मैंने पढ़ी है, उसकी अर्निंग्स कॉल सुनी है, उस बैंक में मैंने अकाउंट भी खुलवाया है ताकि कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी पता लगे। मतलब इतना डिटेल में, इतना डीप में गया हूं मैं उस बैंक के कि मुझे एग्जैक्टली पता है कि क्या हो रहा है और क्या होने वाला है। <laughs> सर एक काम करो ना सर, बैंक का नाम ही बता दो। बिल्कुल नहीं बताने वाला। क्यों? क्योंकि अगर मैं ये बताता हूं तो दो वजह है ना बताने की। एक, लीगली ये बताना ठीक नहीं है from the regulation point of view कि मैं ऐसे अगर आता हूं और आकर के आपको बताता हूं तो वो एक तरह से सलाह हो गई, तो I can not give you any advice. तो मैं आपको नहीं बता रहा कि उसका नाम क्या है, खुद फिगर आउट करो।
अगर मैंने आपको नाम बता भी दिया बैंक का, आपने खरीद भी लिया, तब भी आप डरे रहोगे। जैसे उस बैंक के शेयर का प्राइस है वो मानो एक साल बाद आधा रह गया, तो वैसे तो आपके पास में मेरा फोन नंबर नहीं है, लेकिन अगर होगा तो फोन करोगे, सर ये क्या हो गया, सर मैं लुट गया, मैं बर्बाद हो गया। क्यों? क्योंकि स्टॉक मार्केट तो समझ आया नहीं है आपको, ना business समझ आया है। Never blind trust anyone. Blind trust का मतलब यही है कि आप कुछ देख ही नहीं पा रहे हो, बस किसी के पीछे पीछे चल रहे हो। वहां पर हमेशा डर रहता है। आंखें हैं आपके पास में तो देखो, कान है सुनो, दिमाग है समझो कि जो मैंने कहा वो क्या है। और जरूरी नहीं है वही करना है जो मैंने किया, क्योंकि आपको पता ही नहीं कि मैंने क्या किया और किस प्राइस पॉइंट पे किया। जिस प्राइस पॉइंट पे मैंने invest किया आज ऑलरेडी उससे पचास परसेंट ऊपर है वो, तो क्या ये प्राइस पॉइंट ठीक है या नहीं है invest करने के लिए? हो सकता है हो, हो सकता है ना हो, मैं क्यों बताऊं, खुद फिगर आउट करो। तो ये जो आपको क्रच चाहिए होता है ना आगे चलने के लिए, I am not giving you a crutch, I am just telling you how to think. मतलब आपको सब कुछ पता होना चाहिए उस इंडस्ट्री के बारे में, उस पर्टिकुलर कंपनी के बारे में, उसके प्रमोटर्स के बारे में, business के बारे में आपको समझ आना चाहिए कि business क्या है, क्या हो रहा है, कैसे होने वाला है, अभी वो business किस फेज में है। आपको पता होना चाहिए नेचुरल ट्रैक्शन क्या होता है, यानी कि वो business अपने आप बढ़ रहा है। यानी एक बैंक के स्टैंड पॉइंट से अगर समझा जाए तो उस बैंक के डिपॉजिट्स बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। ये सिग्नल है कि पब्लिक को ट्रस्ट है उस बैंक के ऊपर। इसलिए जो मैंने अपना सेकंड business किया, ये भी कहना गलत होगा, किया, जिस सेकंड business में मैंने invest किया वो बैंक में किया, क्योंकि इंडिया में जो आरबीआई है वो बहुत स्ट्रांग है, उसकी जो रेगुलेशंस है वो बहुत ही कमाल की है। और आपको एक बहुत मजेदार बात बताता हूं जो हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं होगा। आपने जॉब करी, आपने बीस लाख रुपए कमाया, आपने क्या किया, उस बीस लाख की एफडी करा दी। आपने कहा ये सब जो आपकी बातें हैं ना मेरे को नहीं समझ आती, मैं तो एफडी करा रहा हूं। बीस लाख आपका एफडी में पड़ा है, मान लो वो बैंक डूब गया, बंद हो गया, तो उस बीस लाख का क्या होगा जो आपने एफडी कराई है? ये बात पता है कितनों को नहीं पता है? हाथ ऊपर करो। मतलब आपका पांच लाख रुपए इंश्योर्ड है, बाकी पंद्रह लाख गया। तो जिसको आप और आपके पेरेंट्स बहुत सेफ समझते हो वो भी सेफ नहीं है, बल्कि मैं ज्यादा सेफ हूं, क्योंकि आप तो एफडी करा के भूले पड़े हो, तो आपको तो तब पता लगेगा जब न्यूज में आ जाएगा। मैं तो मालिक हूं ना उस बैंक का, तो मैं उसको मॉनिटर करता रहता हूं, उसकी अर्निंग्स कॉल सुनता रहता हूं, उसकी जो क्वार्टरली रिपोर्ट्स हैं उसको स्टडी करता रहता हूं। तो कहीं भी कुछ भी गड़बड़ हुआ तो सबसे पहले मुझे पता लगेगा, उसके छह महीने, एक साल या दो साल बाद आपको पता लगेगा। तो जैसे ही मुझे पता लगेगा उस दिन मुझे एक बटन दबाना है और वो सारा पैसा मेरे बैंक अकाउंट में आ जाएगा। उस बैंक अकाउंट में नहीं जो बैंक डूबने वाला है। <laughs> किसी दूसरे बैंक अकाउंट में। तो ये ज्यादा सेफ है, ये ज्यादा सिक्योर है। नॉलेज के बेस पे एक्ट करना, specially if that knowledge is backed by facts, data and right understanding, that is much more safe and secure than blindly चलना। तो अगर मेरी बात आपको समझ आ रही है तो शॉर्ट टर्म में अब वो जो आपने investment करी है वो चाहे ऊपर जाए चाहे नीचे जाए, आपको फर्क नहीं पड़ने वाला। जैसे अपने घर में फर्क नहीं पड़ता। क्या आपने घर का प्राइस रोज चेक करते हो सुबह उठ करके? सुबह जा करके, मतलब ऑफिस जाते वक्त या ऑफिस से आने के बाद में, क्या अपने घर के पास में जो डीलर है उसके पास में जाकर के बैठ जाते हो उसके ऑफिस में, भाई आज मेरे घर का क्या दाम है, भाई आज तो पचास लाख रुपए है, अरे कल तो यार इक्यावन लाख रुपए था, आज पचास लाख हो गया, आज क्या भाव है भैया, आज बावन लाख है, अरे मजा आ गया। अरे भाई बेचना हो तो खुश हो या परेशान हो। यानी अगर मैं अपने एग्जांपल दूं तो ये जो बैंक, एक ऐसा भी फेज था आज से आई थिंक चार पांच महीने पहले, जब वो बहुत नीचे चला गया, बहुत मतलब दस पंद्रह परसेंट टूट गया, तो मैं दुखी नहीं हुआ। आज वो स्टॉक बहुत ऊपर है, तो अगर मैं आपको नंबर बताऊंगा तो आपके पैरों के नीचे जमीन निकल जाएगी सुन करके, लेकिन उसकी वजह से मैं खुश नहीं हो रहा हूं। अब एक काम करते हैं, अब मेरे को छोड़ते हैं, आपकी बात करते हैं। यानी तीस साल की उम्र में आपके पास में बीस लाख रुपए है, उसमें से दस लाख रुपए आपने अपने पास में रखा, जिससे कि अगर कभी कोई प्रॉब्लम आ जाए एकदम से तो आपके पास में इतना पैसा होना चाहिए इमीडिएटली। बचा दस लाख रुपए, तो दस लाख रुपए को आपने invest करा। अगर मेरे स्टैंड पॉइंट से देखोगे तो ये टाइम अच्छा है बैंक में invest करने के लिए, क्योंकि अगर इंडिया की इकोनॉमी को ग्रो करना है तो बैंकिंग सिस्टम को तो ग्रो करना ही पड़ेगा। तो अगर आप इंडिया की जो ग्रोथ स्टोरी है उस पर आपका विश्वास है तो बैंकिंग सेक्टर तो ग्रो करेगा ही, बिना उसके जो इंडियन इकोनॉमी है वो ग्रो नहीं कर सकती। India is one of the fastest growing economies in the world. तो for India to grow in the next ten years, twenty years, banking system has to grow. तो ऐसे में अगर कोई न्यू एज बैंक को आप आइडेंटिफाई कर पाओ जो कि बिल्कुल परफेक्टली पोजीशन्ड है इसको आने वाले पांच दस साल में एनकैश करने के लिए, और आज या तो रीजनेबली वैल्यूड है या अंडर वैल्यूड है, इसको मार्जिन ऑफ सेफ्टी बोलते हैं, जहां पर आपको पता है कि पैसा डूबने की पॉसिबिलिटी ऑलमोस्ट जीरो परसेंट है, तो ये मेरे हिसाब से अच्छा ऑप्शन है। अगर तीस परसेंट से आपका पैसा ग्रो कर रहा है ईयर ऑन ईयर, तो ये दस लाख कितना हो जाएगा? नियर अबाउट फोर्टीन टाइम्स। प्लस जो आप काम कर रहे हो वहां से आपने दस साल में कितना कमाया, लाख रुपए महीने के हिसाब से एक करोड़ बीस लाख, और यहां से कितना कमाया, एक करोड़ चालीस लाख, उसमें से दस लाख हटा दो जो आपने invest किया, एक करोड़ तीस लाख। इसके लिए आपने क्या किया? लेकिन किसी ने तो कुछ किया होगा तभी तो पैसा आया। किसने किया? उस कंपनी के मैनेजमेंट ने किया। अब बैंक बैंक मत बोलो बार बार, कहीं आप सारे जाकर के बैंक में पैसा लगा दो और पैसा डूब जाए और मेरे पास में आओ, सर ये क्या कर दिया आपने सर।
कंपनी का जो मैनेजमेंट है उसने किया, उन्होंने जो काम किया उसके लिए उनको क्या मिला? सैलरी। बट आपको क्या मिला? प्रॉफिट। और प्रॉफिट हमेशा सैलरी से ज्यादा होता है अगर business बढ़िया चल रहा है तो। इसका एक प्रैक्टिकल एग्जांपल दूं, आप में से कितने हैं जिन्होंने बजाज फाइनेंस नाम की कंपनी का नाम सुना है? अभी उसका मार्केट प्राइस क्या है? एनी आइडिया जो स्टॉक मार्केट को ट्रैक करते हो?
सात हजार
नियर अबाउट सेवन थाउजेंड। आज से दस साल पहले कितना था? यानी अभी ये दो हज़ार तेईस चल रहा है, तो दो हज़ार तेरह में कितने का था वो? नियर अबाउट सौ रुपए। तो दस साल में कितना हो गया? सेवेंटी टाइम्स। बीस साल पहले कितने का था? सात रुपए का। तो बीस साल में कितना गुना हो गया? हजार गुना। अब ये सब सुनने में बहुत अच्छा लगता है, बट अगर आपने ध्यान से मेरी बात सुनी है, मैं इस सब के बारे में बात नहीं कर रहा हूं। इस चक्कर में क्या होता है, बहुत सारे लोग जब स्टॉक मार्केट में घुसते हैं तो इन एक्सपेक्टेशंस के साथ घुसते हैं कि हमको अगला बजाज फाइनेंस ढूंढना है जो आज सात रुपए का हो और वो आने वाले बीस साल बाद सात हजार का हो जाए। इस चक्कर में उनका वो जो सात रुपए है वो भी सत्तर पैसे रह जाता है बीस साल बाद। तो मैं इसकी बात कर ही नहीं रहा हूं, यानी मैं पेनी स्टॉक्स की बात नहीं कर रहा हूं, मैं स्मॉल कैप की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कुछ हद तक वो बात कर रहा हूं जिस फेज में बजाज फाइनेंस आज से दस साल पहले था, बीस साल पहले नहीं, क्योंकि वहां पर यह बता पाना कि बीस साल बाद ऐसा कुछ होने वाला है, that was next to impossible. But दस साल पहले अगर किसी में एक रीजनेबल अमाउंट ऑफ अंडरस्टैंडिंग थी एनबीएफसी सेक्टर की, तो वो प्रेडिक्ट कर सकता था कि दस साल बाद कुछ ऐसा होने वाला है। तो मैं बात कर रहा हूं उस वक्त वहां पर एंटर करो जब रिस्क कम हो और रिटर्न की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा हो। मैंने क्या कहा, आपका पैसा दस साल में कितना गुना हो जाएगा अगर तीस परसेंट की रिटर्न आई तो? फोर्टीन टाइम्स। और बजाज फाइनेंस कितना हुआ पिछले दस साल में? सत्तर गुना। तो मैं सत्तर गुने की बात ही नहीं कर रहा हूं, मैं ये पचास परसेंट कैगर की बात नहीं कर रहा हूं, मैं पच्चीस तीस परसेंट की बात कर रहा हूं। और रिस्क को मिनिमाइज करने के लिए मैंने बैंकिंग सेक्टर को चूज किया because I have fair amount of understanding of that कि वो कैसे काम करती है। प्लस मैंने जो दाव लगाया है वो आप लोगों की बेवकूफी के ऊपर लगाया है, क्योंकि मुझे पूरा विश्वास है आप लोगों के ऊपर कि मेरी ये वीडियो अपलोड करने के बाद भी आप वही करोगे जो आप करते आए हो। यानी जब क्रेडिट कार्ड का बिल आएगा तो मिनिमम अमाउंट ही देखोगे और वो ही भरोगे, या फिर देखोगे अच्छा तीन सौ रुपये तो है, दस हजार पे कोई नहीं, क्या फर्क पड़ता है। तो मुझे पूरा विश्वास है आप लोगों के ऊपर। आई थिंक हिस्ट्री में पहली बार हो रहा है कि मैं अपने ही business को खत्म करने का रास्ता आप लोगों को दिखा रहा हूं जिसमें आपका फायदा है, क्योंकि बैंक का फायदा किसमें है? जब आप महंगे से महंगे इंटरेस्ट पे लोन लो ज्यादा से ज्यादा, तब बैंक कमाएगा, तब मैं कमाऊंगा, because I am the owner of that bank. तो मेरा फायदा इसमें है। लेकिन मैंने अपने नुकसान की बात कर दी है। मैंने जो आपको कहा, अगर आपने एक्चुअल में वो कर दिया या सबने वो कर दिया तो मैं तो लॉस में चला जाऊंगा। क्यों? क्योंकि आपका जो पैसा सेविंग्स अकाउंट में पड़ा है उसको उठा के आपने एफडी करा दिया, एफडी में आपको मिल गया सात परसेंट, ऊपर से आपने महंगे लोन लेना बंद कर दिए, प्लस बैंक के अपने खर्चे भी तो हैं, इंप्लॉइज हैं, सैलरीज हैं, ब्रांचेज हैं, उसका रेंट है, तो बैंक ने क्या कमाया? तो मैं लॉस में चला गया। लेकिन मुझे पता है ये सब जो मैंने कहा है आप ऐसा कुछ भी नहीं करोगे। फिर आप कहोगे कह क्यों रहे हो? अरे ऐसे ही <laughs> मेरी आदत है सच बोलने की, इसी में तो मजा है। मेरी कैलकुलेशन क्या कह रही है कि इतनी कमाल की वीडियो जिसका नाम इतना कमाल का है कि how to make money without doing anything, उस पर भी व्यूज बहुत ज्यादा नहीं होने वाले हैं इन कंपैरिजन टू जो इंस्टाग्राम पे जो दो कौड़ी की रील्स होती हैं, उसके कंपैरिजन में इस पर कोई व्यूज नहीं होने वाले हैं। आप शेयर करोगे फिर भी लोग नहीं देखने वाले हैं। यही अगर शेयर करोगे ना व्हाट्सएप पे जाकर के कि अगर ये शेयर नहीं किया दस लोगों को तो तुम्हारी मां मर जाएगी, तो वो पूरे इंडिया में फैल जाएगा। तो अब देखते हैं क्या होता है। दस साल बाद मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, इसका पार्ट टू, और आपको एग्जैक्ट बताऊंगा कि मैंने जो investment करी उसका कितना गुना हुआ। Thank you so much for coming, wish you all the best.